ओम गंगन पते नमाहा जय मातारा पारशत जोत्र विज्ञान में आप सभी दर्सोगों का हर्दी कभी नंदन है आज हम मेश रासी के जातकों का प्रेल माहा का रासिफल प्रस्तुत कर रहे हैं तथा यह रासिफल चंद्र रासी के अनुसार बनाया गया है इसकी अफधारना चंद्र रासी के अनुसार है इस माहा अप्रेल माहा में मेश रासी के जातकों के दो गरोहों के रासी परिवर्तन होंगे 13 अप्रेल सन 2020 रात्री 8 बज़ कर 14 मिनट पर सूरिय अपनी उच्चा भिलासी रासी मीन से अपनी उच्च रासी में रासी में हस्तांत्रित होंगे अप्रेल महा के पहली तारिक को सूर्य अमीन रासी में अठारा अंस के रेवतिन अक्षत्र में रहेंगे चंद्रमा मिथुन रासी में विचरण करेंगे मंगल अपनी उच्च रासी में 7 अंस के तथा 6,70 नक्षत्र में विचरण करेंगे बुद कुम्ब रासी के 21 अंस के पूरवा भाद्रपद नक्षत्र में एंटर होंगे गुरू मकर रासी अपनी निमन रासी में जीरो अंस के उत्रा साध नक्षत्र में परवेश करेंगे सुक्र व्रशब रासी में अपनी स्वयम की रासी में तीन अंस के कृतिका नक्षत्र में परवेश करेंगे सनी मकर रासी में 6 अंस के उत्रा साड़ नक्षत्र में अप्रेल महा की पहली तारिक को परवेश करेंगे तथा राहू मिथुन रासी में 8 अंस के तथा केतू धनू रासी में 8 अंस के आदरा तथा मूल क्रमसह नक्षत्रों में परवेश करेंगे इस प्रकार इस महा में इस राशी के जात्को के दित्वय स्थान पर ब्रशब राशी के आधिपति सुक्र तृत्त्य इस्थान पर उच्च के राहू के साथ चंद्रमा भाग्य इस्थान पर उच्च के धनुरासी के केतू करम इस्थान पर मकर रासी के स्वय रासी के सनी उच्च रासी के मंगल तथा निम्न रासी के ब्रहस्पती तथा द्वादस इस्थान पर उच्चा विलासी सूरिय तथा लाव इस्थान एक आदस इस्थान पर निम्ना विलासी बुद्ध यह महा के प्रारंब की ग्रह स्थिति रहेगी तथा माहा के अंत तक जाते जाते चंद्रमा चतुरतिस्थान करकरासी में रहेंगे परिवर्तित होंगे तथा बुद अपनी निमनरासी 12 इस्थान पर मेसरासी के आ जाएंगे तथा सूरिया अपनी उच्छरासी मेसरासी के लगन में विच्छरन करेंगे इस गणना के अनुसार मेश रासी के जातको के जीवन में सकारात्मक्ता तथा नकारात्मक्ता की स्थित्या समान रोप से बनी रहेंगी वर्तमान समय में वातावरण की स्थित्या बड़ी असुद्ध है बहुत समय से यह स्थित्य चल रही है कि विश्व कुंडली के एक इस्थान पर उच्चा भी लासी गरहे तथा निमना भी लासी गरहे किसी भी एक इस्थान पर बन रहे हैं एक ही रासी में बन रहे हैं अथ्वा उच्च के गरहे तथा निम्नक के गरहे किसी एक ही रासी में बन रहे हैं, अथ्वा स्वग्रही तथा सत्रुग्रही गरहे एक ही रासी में बन रहे हैं या इस्थिती बड़े समय से बनी रहुई है, तथा इसी का परिणाम वर्तमान में समाज के सामने अवस्थित मेश राशी के जात्कों के लगन के अधिपति मंगल दसम इस्थान पर उच्चकर होकर बैठे हुए हैं साथ में वहीं मकर राशी के स्वामी सनी है तथा साथ में वहीं नेमन के गुरू भी अवस्थित है परन्तु इस महां गुरू जिरो अंस से प्रारंब होकर विचरन करेंगे तथा यहां दसम इस्थान में गुरू का प्रभाव मेश राशी के जात्कों को देखने को नहीं मिल में जैसे जैसे गुरू उच्छ राशियों पर जाना प्रारंब कर देंगे, उच्छ अंसों पर जाना प्रारंब कर देंगे, तो गुरू के प्रभाव आने प्रारंब हो जाएंगे, प्रन्तु इस महा के प्रारंब में ते गुरू के प्रभाव मेश राशी के जात्कों कमी द्वंद बना रहेगा कभी आप अग्रसर रहेंगे और कभी आपकी विप्रीत इस्थितियां अग्रसर रहेंगी सहस तथा उत्सहा अतिरेक में रहेगा सहस टूटेगा नहीं परन्तु कारियों में सफलता तथा विजागी संभावनाए में भी आपके सामने प्रतरशित नहीं होंगे आप इससे हतास नहीं होंगे कारियों को निरंतर अबाद गती से करते रहेंगे में सराशी के जात्कों के दित्ते स्थान के अधिपति सुक्र दित्ते स्थान पर ये ही अवस्थित है तथा जिह सब्तम इस्थान के भी मेस्रासि के जातकों के अधिपती हैं रोग की संभावना एकं है, कुटम वुमे की स्थित्या बनी रहेंगी मान सम्मान, धन की प्राप्त होने की आये की स्थित्या सुद्रड रहेंगी कोस भी सुद्रड रहेगा वय की स्थितियां कम ही परदर्सित होती है यदि वय हुआ भी तो वय सामान्य रूप से वय होगा आय के शुरोत बने रहेंगे परन्तू वर्तमान में आय कम होगी भविश्य में आय बढ़ने की संभावनाए है अप्रेल माहा के अंत तक जाते जाते आय की स्थितियां सुचारू रूप से हो जाएंगी प्रारंब में अप्रेल माहा के प्रारंब में आय की स्थितियां न्यूंतम रहेंगी जो कारिय पुर्व से होने वाले थे उन कारियों में अडचने आने की पूर्ण संभावनाए हैं परंतु कार्य पूर्ण होगा। सुख के अवसर मेश रासी के जात्कों को कम प्राप्त होंगे। मांसिक चिन्ताएं घेरे रह सकती हैं इस महाँ मेश रासी के जात्कों को। चिन्ताओं के चलते आप निरंतर योजना बनाते रहेंगे तथा उनका स्वम ही खंडन भी करते रहेंगे। मेश रासी के जात्कों के पंचम इस्थान के अधिपती सूरिये। महा के प्रारंब में उच्चाविलासी 12 इस्थान पर तथा महा के अंतर तक जाते जाते। उच्च रासी में लगन में अवस्तित हो जाएंगे। कोई नवीन कारियत नमवीन योजना अथवा एक ऐसा फार्मूला जो समाज के प्रतियक व्यक्ति को पसंद आएगा तथा उस विचार पर समाज अपने आपको एक अत्रित पाएगा ऐसे मेश राशी के जातक समाज को प्रदान कर सकते हैं विख्यात हो सकते हैं यसकी प्राप को उत्तम फल प्रदान करेंगे मेश राशी के जातकों को जहां यह प्रदर्सित हो रहा था कि रोक की स्थितियां कम प्रदर्सित होंगी महीं प्रबंद में बड़ी नियूंता आएगी मैनेज करने में बड़ी नियूंता आएगी सत्रू भी प्रबल हो सकता है बाद विव इविश्वाद में आपके पराजे के सामना करना पड़ सकता है। वार्था लाप में आपके जो विचार हैंं, उन पर पठाक सो सकते हैं। गरस्त जीवन मेश राशी के जात्कों के बड़ा उत्तम रहेगा। गरस्त जीवन साथी का सहयोग is प्राप्त होगा। ग्रस्त जीवन साथी आपका निरोगी रहेगा, ग्रस्त जीवन साथी की ओर से आपको पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा, आपको चिंता प्रदान प्राकरम की नियुनता दे सकती है, करम करने के पर चात भी उसके सुपलोग को प्राप्त ना होने की स्थिति आपको चिंता प पति भी मंगल ही हैं तथा लगनेस और अश्टमेस दोनों मंगल उच्च के होकर दसमिस्थान में द्वंद कर रहे हैं अताई इस समय में सराशी के जात्कों को किसी ऐसी घटना का सामना करना पड़ सकता है जो इनके विल्कुल ही विपरीत तथा विमुख है इससे लड़ने म में में सराशी के जात्कों को बड़ी कठना ही होगी यदि इस समय में सराशी के जातक आध्यात्मिक चिन्तन करेंगे तो उन्हें अपार सफलता का सामना होगा सफलता ही प्राप्त होंगी रोग से संबंदित यह विशय नहीं है यह विशय उनके व्यक्तित्व उनकी कार्य को लेकर है भविश्य में भाग्य को लेकर चिंतित रहेंगे भाग्य के विश्य में आपको बहुत ही सुद्रड़ता से विचार करने की अवश्यक्ता है जिन विश्यों पर आप विचार कर रहे हैं योजना बद कर रहे हैं उनको क्रियानवन भी कीजिए में सरासी के जातक उ नुभाव कर रहे हैं अटकले उनके सामने आ रही हैं अडचने उनके सामने आ रही है परंतु इन अडचनों का सामना आपको करना होगा तथा इनके विशेमें विचार भी करना होगा जिस प्रकार करम के आश्टम के अधिपती तथा लगन के अधिपती मंगल द्वंद कर रहे हैं उसी प्रकार एकादस लाब इस्थान के अधिपती भी दसम इस्थान में मेसरासी के जात्कों के द्वंद कर रहे हैं अर्थात मंगल गुरू और सनी का जह जो ट्रेंगल दसमिस्थान में बना हुआ है ये बहुत ही स्थितियों के लिए संभावित सकारात्मक भी है और बहुत सी स्थितियों के लिए के संभावित नकारात्मक भी है सुख तो मेशरासी के जात्कों को यह प्रतान नहीं करने वा अत्वा आपने जदी किसी सामान का विक्रे किया है तो उसको आपको हानी से प्रदान करना पड़ सकता है मेसरासी के जातको के 12 इस्थान के अधिपती भी दसमिस्थान में अता है कार्याक्षेतर में वै होगा हानी की भी संभावनाएं इनके सामने बन रही है मेसरासी के जातको को समस्याओं से निवरत्ती के लिए लिंग मुद्रा का प्रदर्शन प्रति दिन 45 से 65 मिनट के मध्य करना चाहिए तथा ओम नमाश्यवाए पंचाक्षर मंत्र अत्वा भगवती जगदंबा का मंत्र याश्री श्वं सुक्रतानाम भवनेश्व लक्षमी पापात्मनाम करते ध्याम हर्देश बुद्धी स्रद्धासताम पुल्जन प्रभवश्य लज्जाताम अत्वाम नताह इस महाँ परिपालाय देवी विश्वमा दुर्गा सब्सति के चतुर्त अध्याय कपंचम मंत्र इसका जब करना चाहिए अत्वा हिरिंग भीज मंत्र का जब करना चाहिए मुद्रा के साथ साथ मंत्र का जब करेंगे तो आपके लिए अत्युक्तम होगा समस्याओं से निवर्थि प्राप्त होगी धन्यवाद सुभंभवतु